Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आशा करता हूं कि अभी तक आपने निष्ठा प्रशिक्षण कार्यक्रम कोर्स 11 कंप्लीट कर लिया होगा और अब आप कोर्स 12 में प्रवेश कर रहे होंगे। तो दोस्तों, इसलिए मैं आपके लिए लेकर आया हूं कोर्स 12 विज्ञान का शिक्षण शास्त्र का मुख्य प्रश्नोत्तरी। आप इन प्रश्नों को देख लीजिए और आप अपने आंसर आसानी से लगाइए, आराम से आप प्रशिक्षण करिए। अभी काफ़ी टाइम है, कोई जल्दबाजी नहीं है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। हाँ तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पहला प्रश्न जो है आपकी स्क्रीन पर आ गया है। शिक्षक ने शिक्षार्थियों को हर्बल उद्यान में अपनी ऊंचाई का उपयोग करते हुए पौधों की तुलनात्मक लंबाई मापकर तथा धागे का उपयोग करते हुए और पौधे के तने की सतह को छूते हुए मोटाई मापकर डेटा संग्रह करने के लिए एक गतिविधि में शामिल करते हैं। इस गतिविधि को करने के दौरान शिक्षार्थी कौन सी विज्ञान प्रक्रिया कौशल से गुजरेंगे, निम्नलिखित को देखें। पहला है, देखिए, लंबाई का तुलनात्मक माप। दूसरा है स्पर्श अनुभव के माध्यम से अवलोकन। तीसरा है धागा और स्केल का उपयोग कर सटीक माप। निम्नलिखित में से सही विकल्प चुनें। अब आ जाइए विकल्पों पर और आपको सही विकल्प चुनना है कि इनमें से कौन सा विकल्प सही है। पहला, दूसरा और तीसरा सही है, केवल पहला सही है, केवल तीसरा सही है, केवल दूसरा सही है। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों आपका पहला विकल्प, पहला, दूसरा और तीसरा ये राइट है। फिर अगला प्रश्न आपके सामने आ रहा है। शिक्षक ने छात्रों को नोटबुक में अपनी पसंद के पौधों के स्केच बनाने और उसे रंगने, चित्र लेने और कोलाज बनाने के लिए एक गतिविधि में शामिल किया। इस गतिविधि के माध्यम से शिक्षक निम्नलिखित मुख्य अवधारणाओं में से शिक्षार्थियों के बीच निर्माण करने की कोशिश कर रहा है। क्या निर्माण करने की कोशिश कर रहा है? आप देखिए यहाँ पर पौधों की वृत्तियों में विविधता, केवल झाड़ियों के बारे में, केवल साग के बारे में, केवल पेड़ों के बारे में। तो यहाँ पर आपका राइट आंसर होगा पहला ऑप्शन, पौधों की वृत्तियों में विविधता। फिर अगला प्रश्न आ रहा है आपके सामने, आप देखिए, विभिन्न पौधों की प्रवृत्तियों के डेटा संग्रह के लिए कक्षा छः के छात्रों के साथ एक शिक्षक द्वारा संचालित हर्बल उद्यान में प्रकृति की सैर के दौरान विषय शिक्षक ने निष्कर्ष निकाला कि कुछ शिक्षार्थियों ने गुलाब को पेड़ और सुनहरे सेब को झाड़ी बताया। शिक्षक का उद्देश्य इस प्रकृति भ्रमण गतिविधि के माध्यम से शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सी दक्षताओं का विकास करना है। शिक्षार्थी पर्यावरण संरक्षण के लिए प्रयास करने में सक्षम होंगे। शिक्षार्थी जीवन के प्रति मूल्यों का प्रदर्शन करने में सक्षम होंगे। शिक्षार्थी पौधों को उनकी प्रवृत्तियों के आधार पर वर्गीकृत करने में सक्षम होंगे। शिक्षार्थी विभिन्न पौधों का संबंध एक दूसरे के साथ स्थापित कर सकेंगे। तो यहाँ आपको बताना है कि इसका जो है राइट आंसर क्या होगा।
तो यहाँ पर राइट आंसर है दोस्तों, शिक्षार्थी पौधों को उनकी प्रवृत्तियों के आधार पर वर्गित करने में सक्षम होंगे। ऑप्शन थ्री आपका यहाँ पर राइट है। फिर आप देखिए नीचे आगे बढ़ते हैं और अगला जो है आप देख रहे हैं, आप नीचे दी गई गतिविधि छात्रों के समक्ष प्रदर्शित कर रहे हैं। प्याज को काटकर पानी में मिला दिया, अब यह जल धनात्मक लिटमस परीक्षण दिखाएगा, इसके कारण का अध्ययन करते हैं। क्या देखिए यहाँ पर आप ऑप्शन देख सकते हैं कि ऑप्शन में क्या है। क्षार उस विलयन में बनता है जो लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। क्षार उस विलयन में बनता है जो लाल लिटमस को नीला कर देता है, रिपीटेड हो गया। अम्ल अम्ल उस विलयन में बनता है जो नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। अम्ल उस विलयन में बनता है जो लाल लिटमस को नीला कर देते हैं। तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर है ऑप्शन थर्ड, अम्ल उस विलयन में बनता है जो नीले लिटमस को लाल कर देते हैं। आगे चलते हैं और अगला जो है प्रश्न आप देखिए यहाँ पर, छात्रों से कहा जाता है कि प्रोटीन से बने विभिन्न रेशों के बारे में जानकारी एकत्र करें। निम्न में से किसके बारे में वह जानकारी एकत्र करेंगे? सूती, पॉलिस्टर, रेशम या रेयान। तो प्रोटीन से बना रेशा दोस्तों रेशम होता है, यह आपका राइट आंसर होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। और देखिए, कक्षा में घोल के बारे में चर्चा करते हुए आप एक विद्यार्थी को पानी में किसी पदार्थ को डालने के लिए आमंत्रित करते हैं। पदार्थ की निश्चित मात्रा को जोड़ने के बाद वह पात्र के नीचे दिखाई देने लगता है। आप छात्रों से कौन से निष्कर्ष की अपेक्षा करते हैं? तो दो, पानी जमने लगेगा, घोल असंतृप्त हो जाएगा, घोल संतृप्त हो जाएगा या फिर पदार्थ जमने लगेगा। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों घोल संतृप्त हो जाएगा, ये आपका राइट है। अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं, अगला क्वेश्चन देखिए, आप छात्रों को यह महसूस करने में मदद करना चाहते हैं कि सभी ध्वनियाँ मनुष्य के लिए श्रव्य नहीं है। आपकी राय में इसकी सबसे प्रभावी कार्यनीति क्या हो सकती है? प्रश्नोत्तरी, परियोजना, रोल प्ले, स्थानीय दौरा। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सेकंड, परियोजना। फिर आगे देखिए और अगला क्वेश्चन आपके सामने है, ध्वनि उत्पन्न करने के विभिन्न तरीकों का परिचय कराने के लिए पड़ोसी कक्षा के एक शिक्षक अपने शिक्षार्थियों को किसी भी तरीके से ध्वनि उत्पन्न करने का अवसर देने की योजना बना रहे हैं, लेकिन आप नहीं चाहते हैं कि आपके छात्र अशांत हों। आप उस शिक्षक को क्या करने की सलाह देंगे? कक्षा के दरवाजे और खिड़कियां बंद कर दें और शिक्षार्थियों से, विद्यार्थियों से जोर से न बोलने के लिए कहें। विद्यार्थियों को ऐसी गतिविधियां घर पर करने के लिए कहें या ऐसी गतिविधियों से बचें या विद्यार्थियों को गतिविधि करने के लिए सभी कक्षाओं से दूर खेल के मैदान में ले जाएं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर, विद्यार्थियों को गतिविधि करने के लिए सभी कक्षाओं से दूर खेल के मैदान में ले जाएं। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है। देखिए, मीरा आपकी कक्षा में एक दृष्टिबाधित छात्रा है। निम्नलिखित में से कौन सा दृष्टिकोण आप उसका समावेश सभी गतिविधियों में सुनिश्चित करने के लिए अपनाएँगे? ठीक है, कंपन करने वाली विभिन्न वस्तुओं को छूने और महसूस करने के लिए उन्हें सुविधा प्रदान करना, तबले की सतह पर फैलाए हुए चावल के दानों को महसूस करवाना, एक अन्य छात्रा का ये बताना कि वह क्या अवलोकन कर रही है, या सभी दृष्टिकोणों का मिश्रण। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा सभी दृष्टिकोणों का मिश्रण। ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में स्कूली शिक्षा के किस चरण में विज्ञान को एक अलग विषय शास्त्र के रूप में शुरू किया जाता है? माध्यमिक, उच्च माध्यमिक, उच्च प्राथमिक या प्राथमिक? तो यहाँ पर राइट आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर थ्री, उच्च प्राथमिक। तो इस तरह से हमने पूरे टेन क्वेश्चन कर लिए हैं। ठीक है, पूरे दस क्वेश्चन के आंसर दिए हैं, क्वेश्चन स्किप्ट ज़ीरो। अब इसको सबमिट करके स्कोर देख लेते हैं। हाँ तो दोस्तों, आप देख पा रहे हैं कि इस तरह से आपका स्कोर टेन आउट ऑफ टेन आपको मिल रहा है। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार।